Hello friends, welcome back to my channel, this is Subhash. चलिए देखते हैं कल मार्केट कहाँ हो सकता है, कौन से Stocks आप ट्रेड कर सकते हो, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। कल हम लोगों ने क्लियरली डिस्कशन किया था 39,200 के नीचे ही हम लोग प्लान करेंगे सेलिंग करने के लिए, लेकिन बाइंग के लिए थोड़ा सा मार्केट दिख रहा है। अगर ये लेवल क्रॉस करता है हम लोग बाई कर सकते हैं, टारगेट हम लोग का 700 800 होना चाहिए। लेकिन मॉर्निंग आवर में ये ब्रेकआउट देने के बाद सस्टेन नहीं किया। अगर हम लोग देखेंगे फोर्टी मिनट इसी लेवल के आसपास स्ट्रगल किया, उसके बाद थोड़ा सा लेटर हाफ में लास्ट वन आवर के अंदर थोड़ा सा सेलिंग का प्रेशर यहाँ पे दिखा, लेकिन कंटिन्यूसली वॉलेटिलिटी थी। अभी अगर हम लोग देखेंगे क्लोजिंग प्राइस के हिसाब से 39,200 तो इंपॉर्टेंट लेवल है, लेकिन स्टिल अगर कल 39,250 के नीचे अगर कैंडल बनना शुरू हो जाता है, पाँच मिनट या पंद्रह मिनट का कैंडल अगर इसके नीचे क्लोज दे देता है तो थोड़ा सा सेलिंग का प्रेशर भी यहाँ पे देखने मिल सकता है, क्योंकि इसी लेवल पे मार्केट अभी डिसाइड हो रहा है कौन से साइड मूव कर सकता है। अगर इसके नीचे निकलता है तो मार्केट हमको कंफर्म दे रहा है कि नहीं, हाँ ये होल्ड नहीं कर पा रहा है, थोड़ा सा सेलिंग का प्रेशर यहाँ पे बनेगा। लेकिन बाइंग के लिए देखेंगे यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन चल रहा था, नो डाउट यहाँ पे वीक्स तो दिख रहा है लेकिन क्लोजिंग नहीं दिया है। तो 39,430 के ऊपर, 39,430 के ऊपर अगर ये एक 15 मिनट का कैंडल क्लोज दे देता है तो आने वाले टाइम में इसके ऊपर भी मार्केट मूव कर सकता है। ये एक अच्छा हुआ कि नहीं, हाँ एक वोलेटाइल मार्केट था, कंटिन्यूसली दोनों साइड ट्रेंड हम लोग को देखने मिल रहा था। आज एक थोड़ा सा पॉज ले लिया है, थोड़ा सा वोलेटाइल था क्योंकि पांच मिनट के अंदर अगर हम लोग देखेंगे bank nifty 100 पॉइंट डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर नीचे हो रहा था, थोड़ा सा वॉलेटिलिटी ज्यादा है। वेट करेंगे 39,430 के ऊपर अगर एक क्लोजिंग दे देता है फिर हम लोग बाइंग के लिए प्लान करेंगे, लेकिन 250 के नीचे नहीं आना चाहिए क्योंकि इसको बहुत टाइम तक डिफेंड कर रहा है। इसके नीचे अगर क्लोजिंग दे देता है 39,200, 250 तो आने वाले टाइम में ये स्विंग भी ज़्यादा टाइम होल्ड नहीं कर सकते, बहुत तेजी से जा सकता है। तो कल वेट करते हैं कौन सा साइड मार्केट हम लोग को दिखता है, क्योंकि साइडवेज वॉलेटाइल मार्केट हम लोग को देखने मिल रहा था, तो वेट करते हैं कौन सा साइड ये ब्रेकआउट देता है। अगर हम लोग निफ्टी यहाँ पे देखेंगे एक अच्छा खासा रेंज के अंदर ये बना हुआ है, एक घंटा कंटिन्यूसली सेम रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। 18,000 साइकोलॉजी के लेवल के ऊपर आज भी ये क्लोज दिया है, तो ये रेंज ब्रेकआउट होने के बाद हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। मॉर्निंग आवर में मोमेंटम तो दिया लेकिन इसी रेंज के अंदर फंसा रहा, साइकोलॉजी लेवल है। तो कल हम लोग वेट करते हैं 18,070 के ऊपर अगर निकलता है इमीडिएट हम लोग बाई कर सकते हैं, एक अच्छे लेवल पे दिख रहा है, स्टॉप लॉस बहुत कम लगने वाला है। अगर ये नीचे की साइड एक पंद्रह मिनट का कैंडल क्लोज कर देता है या पाँच दस मिनट का कैंडल क्लोज कर देता है 18,000 के नीचे, क्योंकि आज बहुत बार ये ट्राई किया ब्रेकडाउन देने के लिए लेकिन इन द एंड में क्लोजिंग ऊपर दिया है, तो कल अगर ये फिर से ट्रेड करना स्टार्ट कर देता है तो थोड़ा सा सेलिंग का प्रेशर एग्रेसिव देखने मिल सकता है। बाइंग के लिए मार्केट को इसके ऊपर कंटिन्यूसली होल्ड करना पड़ेगा और ये सारे लेवल थोड़ा सा ऊपर की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि कंटिन्यूसली सिमिलर प्लेस पे 18,000, 17,950, 900 इसी रेंज के अंदर मार्केट ट्रेड कर रहा है। अगर मार्केट को ऊपर जाना है तो मार्केट 18,100, 200 ये सारे लेवल के आसपास ट्रेड करना चाहिए, सो दैट थाउजेंड सेलर्स के लिए एक डिफरेंट प्लेस बन जाए। लेकिन अगर सेम लेवल पे कंटिन्यूसली ट्रेड हो रहा है तो हो सकता है अगर ब्रेकडाउन देता है तो एक साथ सेलिंग हो सकता है। कल वेट करते हैं कौन से साइड ये ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देता है। पहला स्टॉक है रिलायंस। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे टॉप से थोड़ा सा प्राइस एक्शन सेलिंग के साइड पे दिख रहा था, अभी कंटिन्यूसली 2500, 2450 ये एक सपोर्ट की तरह काम कर रहा है क्योंकि लास्ट टाइम इसी लेवल के आसपास ये स्विंग बनाया था। तो अभी करंट लेवल पे एक अच्छा सेटअप यहाँ पे दिख रहा है। 2525 के ऊपर अगर ये निकलता है दस रुपए का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू टू हम लोग का टारगेट होना चाहिए। लेकिन ये लेवल क्रॉस होने दीजिए, अगर ये क्रॉस नहीं करता है तो हम लोग इसको टच नहीं करेंगे क्योंकि 25 राउंड लेवल के पास है। अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुल जाता है तो हम लोग इसको इग्नोर कर देंगे, लेकिन अगर फ्लैट खुल के क्रॉस करता है तो एक अच्छा मोमेंटम यहाँ पे हो सकता है। नेक्स्ट स्टॉक है H D F C bank. Bank Nifty को थोड़ा सा कल अगर नेगेटिव बना सकता है तो ये एक स्टॉक थोड़ा सा नेगेटिव दिख रहा है। H D F C bank अगर हम लोग देखेंगे कंटिन्यूसली सेम लेवल होल्ड तो कर रहा था, लेकिन आज का क्लोजिंग थोड़ा सा कंफर्मेशन नहीं दिख रहा है बाइंग के साइड। 1570 के नीचे एक सेलिंग फिर से आ सकता है और यहाँ पे स्विंग बनाया था, नो डाउट ये सपोर्ट एरिया है, लेकिन जिस तरीके से कैंडल दिख रहा है थोड़ा सा ब्रेकडाउन होते हुए दिख रहा है। तो कल अगर ये 1570 के आसपास ट्रेड होता है हम लोग इसको सेल कर सकते हैं। फाइव टू सिक्स रुपीज़ का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू टू टारगेट होना चाहिए। कल अगर इसको सस्टेन करना है तो बहुत बड़ा गैप अप खुलना पड़ेगा। 1580 के ऊपर अगर कहीं पे खुल जाता है तो ही ये सस्टेन करेगा। अगर ये फ्लैट खुलने का नीचे आता है थोड़ा सा सेलिंग का प्रेशर आप लोगों को bank, H D F C bank में देखने मिल सकता है। नेक्स्ट स्टॉक है हिंडाल्को। अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे एक इनसाइड कैंडल बनाया है, दो दिन से एक सेलिंग का प्रेशर है और 450 के आसपास एक सेलिंग का साइन यहाँ पे है, एक सपोर्ट है, तो वहां तक मार्केट आ सकता है। साफ सेलिंग था, यहाँ पे कंटिन्यूसली होल्ड किया, लेकिन फिर से ये प्राइस एक्शन नेगेटिव साइड दिखा रहा है। 463 के नीचे हम लोग इसको सेल कर सकते हैं, तीन से चार रुपए का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू टू हम लोग का टारगेट होना चाहिए। एक अच्छे लेवल पे दिख रहा है, पहले 460 के आसपास थोड़ा पॉज ले सकता है, उसके बाद ये कंटिन्यूसली मूव कर सकता है। नेक्स्ट स्टॉक है भारती एयरटेल। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे 500 के आसपास लेवल से मैं आपको होल्डिंग के लिए रिकमेंड इसको किया था, एक अच्छे लेवल पे था। जब ये ब्रेकआउट दिया एक अच्छे लेवल पे पहुंचने के बाद बहुत टाइम तक इसने रेंज बना चुका है, ऑलमोस्ट एक से डेढ़ महीना हो गया सेम रेंज के अंदर पड़ा हुआ है। 640 या 660 से लेकर 720 30 इसी रेंज के अंदर ये ट्रेड कर रहा है। कल एक अच्छा साइन दिख रहा है, अगर 715 पे क्रॉस करता है तो तीन से चार रुपए का स्टॉप लॉस होना चाहिए, वन टू टू हम लोग का टारगेट होना चाहिए। ये ट्राई करेगा 720 के ऊपर एक क्लोजिंग दे दे, सो that आने वाले टाइम में ये रेंज ब्रेकआउट के ऊपर ही ट्रेड हो। आई होप ये सारे पॉइंट आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.